झारखंड के बीजेपी विधायक जयप्रकाश पटेल ने चुनाव से पहले कांग्रेस का हाथ थामा। चर्चा है कि जेएमएम से अपने सियासी सफर की शुरुआत करने वाले jppatel अब कांग्रेस के टिकट पर हजारीबाग या गिरिडीह से चुनाव लड़ सकते हैं। वैसे dal badal सिर्फ झारखंड में ही नहीं हुआ, बिहार में भी नेताओं को साथ जोड़ा जा रहा है। मकसद सिर्फ अपनी सियासत ताकत बढ़ाने का है। देखिए क्या चल रहा। पहले गीता कोड़ा, फिर सीता सोरेन और अब विधायक jppatel। झारखंड में सियासी हलचल तेज है। loksabhachunav में बीजेपी ने सभी 14 सीट जीतने का लक्ष्य रखा है, तो आईएनडीआई अलायंस भी जवाब देने को तैयार है। कोई भी गठबंधन हो, हर उस व्यक्ति को साथ लेने को तैयार है जो चुनाव में फायदा दिला सकता हो। इस लिस्ट में सबसे ताजा नाम है jppatel का। हजारीबाग की मांडू सीट से बीजेपी विधायक जयप्रकाश पटेल ने चुनाव के पहले कांग्रेस का हाथ थाम लिया।
मुझे लगा कि टेकलाल बाबू के सपनों को, टेकलाल बाबू के जो सपने थे झारखंड को संवारने का, आगे बढ़ाने का, चूंकि अलग राज्य हमें मिल चुका था, तो मुझे लगा कि एनडीए गठबंधन में जाके झारखंड में कुछ हम लोग ऐसा करेंगे। लेकिन परिस्थिति ऐसा लगा उस, जब मैं भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुआ तो हमारे जो पिता के जो सपने हैं, जो विचार है, मैं उस दल में नहीं पाया। और महागठबंधन का हमेशा मेरा पिताजी एक समर्थक रहे हैं। और आज ये मुझे ये कहते हुए बहुत गर्व हो रहा है कि आज पूरे देश में जो इंडिया गठबंधन राहुल जी के नेतृत्व में दौड़ रहा है, वो 2024 में इसका रिजल्ट हम सब दिखाएंगे।
जयप्रकाश पटेल मांडू विधानसभा सीट से 3 बार विधायक चुने गए। उन्होंने राजनीति की शुरुआत झारखंड मुक्ति मोर्चा से की, बाद में जेएमएम छोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए। 2019 में उन्होंने मांडू से विधानसभा का चुनाव जीता। वे बीजेपी सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं। अब loksabhachunav से पहले कांग्रेस को बड़ा जनाधार वाला नेता मिला है। jppatel का हजारीबाग के अलावा गिरिडीह, धनबाद और रांची में असर माना जाता है। इसलिए कांग्रेस के नेता इसे पार्टी के लिए बड़ी कामयाबी मान रहे हैं।
एक ऐसे वर्ग को, ऐसे एक, अ, एक कम्युनिटी को लीड करते हैं और उन सब के बहुत बड़े लीडर हैं। इसका इम्पैक्ट हमारे झारखंड के अलावा भी बहुत सारे स्टार्ट स्टेटों में पड़ेगा। उस स्तर के ये नेता है और उसूलों की राजनीति की है इन्होंने, और उन्हीं उसूलों के बुनियाद पर आज जब ये ज्वाइन कर रहे हैं तो इनके बहुत सारे मानने जानने वाले हैं और इसका ज़रूर पॉलिटिकल इम्पैक्ट पॉजिटिव होगा कांग्रेस पार्टी के लिए।
कि मैं जिस विचारधारा से आता हूं शायद कहीं गलत जगह फंस गया हूं और एक ल-, लंबी लड़ाई लड़ रहे हैं आदरणीय राहुल गांधी जी, जो नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलने निकले हैं और इस देश बेचने वाले और देश बचाने वाले की लड़ाई में हमें देश बचाने वाले के साथ रहना है। और ये लगातार इस तरह की बातें होती रहती थी। आ, हमारे कई साथियों से मिलते रहे हैं और एक पुराना रिश्ता रहा है। इनके पिता स्वर्गीय टेकलाल महतो जी बहुत कद्दावर नेता थे झारखंड के, पूरा झारखंड जानता है।
जयप्रकाश पटेल को Loksabha का चुनाव लड़ाया जा सकता है। चर्चा है कि उन्हें हजारीबाग या गिरिडीह से कांग्रेस उम्मीदवार बना सकती है। jppatel के पिता टेकलाल महतो की गिनती झारखंड आंदोलन के बड़े नेताओं में होती है। कल तक मोदी की गारंटी का दम भरने वाले विधायक ने जब पाला बदला तो बीजेपी ने जयप्रकाश पर तंज कसा।
देखिए, मेरे ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता है कौन आता है कौन जाता है।
जी।
देखिए, मैं इतना ही जानता हूँ कि कोई भी व्यक्ति यदि किसी पार्टी में ईमानदारी के साथ नहीं है
हम्म।
तो कल कोई आया है, कल फिर कहाँ रहेगा इसका कोई गारंटी नहीं ले सकता।
जी।
अब कोई गया है तो कल कहाँ रहेगा उसकी गारंटी नहीं। देखिए, इस तरह की चीज़ें जो होती है ना, जिसके मन के अंदर अति महत्वाकांक्षाएं हो जाती है, वह इस तरह का काम करता है।
jppatel ऐसे तीसरे बड़े नेता हैं जिन्होंने हाल में दल बदला है। इससे पहले कांग्रेस की सांसद गीता कोड़ा बीजेपी में शामिल हो चुकी हैं और उसके बाद 19 मार्च को सोरेन परिवार की बड़ी बहू सीता सोरेन ने कमल थाम लिया। अब jppatel कांग्रेस में शामिल हुए, यानी राज्य की तीनों बड़ी पार्टियों को दल बदल का सामना करना पड़ा। वैसे दल बदल सिर्फ झारखंड में ही नहीं हुआ, bihar में भी खेला जारी है। 19 मार्च को पूर्व केंद्रीय मंत्री अली अशरफ फातमी ने नीतीश का साथ छोड़ दिया और पुरानी पार्टी आरजेडी में शामिल हो गए। वही फातमी जो 2004 से 2009 तक यूपीए सरकार में मानव संसाधन विकास राज्य मंत्री रहे। वे 4 बार दरभंगा loksabha seat से सांसद रहे। 1991, 96 और उन्नीस में लगातार 3 बार दरभंगा से एमपी बने। 1999 में फातमी को हार का सामना करना पड़ा, लेकिन 2004 में चुनाव जीतकर केंद्र में मंत्री बने। 2019 में फातमी आरजेडी छोड़कर जेडीयू में चले गए। एक बार फिर चुनाव लड़ने की तैयारी में थे, लेकिन जब दरभंगा और मधुबनी दोनों सीट बीजेपी के खाते में चली गई तो फातमी फिर लालू के साथ आ गए।
ये मुल्क हित में, देश हित में, राज्य के हित में ये जरूरी था और मैंने महसूस किया कि त्याग पत्र देना चाहिए। और एक आ, बड़ा कदम उठाना चाहिए, वो मैंने उठाने का काम किया। दरअसल ये जो सरकार गिरी bihar की और जिस तरह से गिरी, इसमें हम लोग बहुत आहत थे। कम से कम बातचीत होनी चाहिए थी और कॉन्फिडेंस में लेना चाहिए था, वैसा कुछ हुआ नहीं। तो इन्हीं सब कारणों से मैंने छोड़ दिया। मधुबनी से चुनाव लड़ना चाहता था क्योंकि मैं सात मर्तबा 2014 तक मिला लीजिए तो सात मर्तबा दरभंगा से चुनाव लड़ा और उसमें चार मर्तबा जीता भी। अब एक ही जगह से बार बार खड़ा होना बहुत अच्छा नहीं है, इसलिए मैंने 2019 में फैसला किया था और रिक्वेस्ट भी किया था लालू जी से कि मुझे मधुबनी से लड़ाया जाए। अभी भी मैं मधुबनी से चुनाव लड़ना चाहता हूँ।
फातमी ने 20 मार्च को जेडीयू का साथ छोड़ा तो इसके एक दिन पहले पूर्व सांसद लवली आनंद आरजेडी का साथ छोड़कर जेडीयू में शामिल हो चुकी थीं। पूर्व सांसद आनंद मोहन की पत्नी लवली आनंद के जेडीयू में शामिल होने के कयास तभी से लगाए जा रहे थे जब उनके बेटे चेतन आनंद फ्लोर टेस्ट के दिन पाला बदलकर सत्ता पक्ष के साथ बैठ गए थे। जेडीयू में शामिल होते ही लवली आनंद ने समता पार्टी के दिनों को याद किया और कहा कि किराए के घर से अपने घर लौट आई हूं।
बहुत ही बढ़िया लग रहा है। लग रहा था कि भाड़े के घर में भटक रहे हैं, अभी अपना घर में सुकून लग रहा है, अच्छा लग रहा है। यहाँ समाज को गाली दिया जाता है दूसरे जगह, बताइए सब लोग एक, एक हो जाते हैं, एकजुट हो जाते हैं।
एक ठाकुर
हाँ, तो यहाँ पर जो पार्टी का एकजुटता रहा, जो माननीय मुख्यमंत्री जी का रहा, जिस तरह से रहा इनका एजेंडा, बहुत अच्छा से इन्होंने वक्तव्य भी दिया, तो सारे लोग प्रभावित हुए इसमें, हम भी।
चुनावी प्रक्रिया का अभी शुरुआती दौर है और इसके साथ ही नेता फायदे वाली जगह ढूंढने लगे हैं। कयास लगाए जा रहे हैं कि टिकट बंटवारे के साथ dal badal का दौर और तेज हो सकता है। अभी इंतजार है टिकट मिलने का, जब अपनी पार्टी नहीं तो किसी और से ही सही। Bureau report, kashish news.